और जी क्या कहना चाहेंगे जो कल लोकसभा में शेड्यूल्ड ट्राइब का बिल पास हुआ, कितना बड़ा ऐतिहासिक दिन है जम्मू कश्मीर के लिए और पाडर वासियों के लिए?
देखो सर, इतना ऐतिहासिक होता है जैसे किसी परिवार में बेटा पैदा नहीं होता तो वो यात्राएँ करते हैं, देवी देवताओं का हवन यज्ञ करते हैं, बड़ी मन्नतें रखते हैं, बहुत कुछ करते हैं कि हमारे परिवार में एक बेटा पैदा हो जाए। इस किस्म की खुशी की बात है कि पाडर ने पूरी अपनी उम्र लगा दी थी कि भाई हमें भी कभी देश के नक्शे पे लाया जाए, कभी हमारी भी सुनवाई हो, देश के जो जितने भी स्कीम है वो यहाँ तक पहुँचे। परंतु ऐसा दुर्भाग्य रहा हमारे इस क्षेत्र का कि ये शुरू से ही देशभक्त समाज है, था, है, रहेगा। तो हमारे साथ बहुत बड़ा पिछले सरकारों ने जो है इंसाफ नहीं किया। यहाँ तक कि हमारे लोगों के जो भी यहाँ कहते हैं जब इमरजेंसी के टाइम पे इमरजेंसी लागू की गई थी इंदिरा गांधी द्वारा, तो हमारे पाडर से भी पाँच लोग जो है वो गिरफ्तार किए गए थे। उस समय से लेके इस समय तक हमारा ये पाडर क्षेत्र जो है, इसकी दो तहसील है, तहसील अठोली और तहसील मचेल, ये पूरा समाज देश के साथ रहा। हमेशा जो भी हिंदुस्तान लेवल की बात होती वही की और वही आज तक करते आए हैं। आज जब हमारे सुनील शर्मा जी पहली बार हमारे यहाँ किश्तवाड़ से विधायक बने और जम्मू कश्मीर में सरकार बनी, ढाई साल का कार्यकाल रहा, तो सुनील जी ने कहा था कि अगर आप मुझे यहाँ से विधायक बना के भेजेंगे तो मैं आपके सारे कार्य करूँगा। आज वो दिन देखने को हमें मिला कि बीजेपी के वादे कैसे होते हैं और एक वोट की ताकत क्या है। ये पहली बार महसूस हुआ है कि जब हमारे यहाँ से विधायक पहली बार बना किश्तवाड़ कंस्टिट्यूंसी से, तो पाडर में डिग्री कॉलेज हुआ, पाडर में रोडें हुई, पाडर में स्कूल अपग्रेड हुए, पाडर में ऐसी कोई चीज़ अनगिनत स्कीमें जो प्रधानमंत्री द्वारा यहाँ पे चलाई जा रही हैं वो सब चल रही हैं और हो रही हैं, लोगों को उनका फ़ायदा है। तो आज ये ऐतिहासिक दिन है कि पाडर को शेड्यूल ट्राइब का दर्जा मिला। ये इतना अब दिल फाड़ के हनुमान की तरह कैसे दिखा है, इतना खुशी का मकाम है कि हमारे लोगों के लिए एक ऐतिहासिक दिन है जो हम देख रहे हैं। हमारे पूर्वजों ने जिस चीज़ की कामना की थी आज वो पाडर को मिला और सिर्फ और सिर्फ इसका क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो माननीय सुनील शर्मा जी को जाता है, जिनको यहाँ से जितवा के भेजा था। इसके लिए मैं अपने यहाँ जो पाडर में भाजपा का यूनिट है उसका भी धन्यवाद करूंगा और डिस्ट्रिक्ट में जो भाजपा का यूनिट है उसका भी धन्यवाद है। और साथ में हमारे एलजी महोदय ने जो यहाँ से रिकमेंड करके दिल्ली भेजा, साथ में हमारे गृह मंत्री जी हैं अमित शाह जी और माननीय प्रधानमंत्री जी के, उनके तरफ से ये जो चीज़ की गई है ये पाडर हमेशा याद रखेगा और आने वाली पीढ़ी को हमारे यहाँ तरक्की होगी। हमारे लोग इससे लाभ उठाएँगे। और साथ में मैं आपके चैनल के माध्यम से अपने लोगों से कहूँगा कि अपने बच्चों को स्कूल भेजिए, नशे से मुक्त रखिए और बच्चों को पढ़ाई की तरफ लगाएँ, तो तब जाके ये चीज़ जो है इसका लाभ होगा। ऐसा नहीं कि हमारे लोग अब सोचेंगे कि हम घर बैठे रहेंगे तो एसटी मिल गया है तो सारा कुछ मिल जाएगा, नहीं, इसके लिए हमें भी कुछ करना होगा। कुछ करने का मतलब यह है कि सबको अपने बच्चों को स्कूल की तरफ भेजना होगा, इस पर तवज्जो देनी होगी। तो बाकी हमारे सरकार ने हमारे लिए सारा कुछ करके दिया है, इसके लिए एक बार फिर मैं अपने सुनील शर्मा जी का और अपने प्रधानमंत्री और गृह मंत्री जी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं। और अपने यहाँ जो हमारा पाडर का यूनिट है, इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और पाडर के लोग बधाई इसलिए दे रहा हूं कि आज हमारे घर में एक बहुत बड़ा त्यौहार मनाया जाएगा पूरे पाडरियों के लिए कि हमें एसटी स्टेटस मिला हुआ है। तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।